प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम बात करेंगे विकासशील समाजों की समस्याएँ एवं चुनौतियाँ। क्या विकासशील समाजों की समस्याएँ एवं चुनौतियाँ? लोक प्रशासन के विद्यार्थियों को विकसित और विकासशील दोनों ही देशों की समाजों की जो समस्याएँ हैं, उनकी जो चुनौतियाँ हैं, जो प्रशासनिक समस्याएँ हैं, भाई इनकी जानकारी होना निहायत ज़रूरी है। इसलिए मैं विकसित और विकासशील इन दोनों ही देशों के ऊपर अलग-अलग से लेक्चर अपलोड कर रहा हूँ। प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, प्रतिदिन जो मैं एक लेक्चर मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता हूँ उसकी जानकारी आपको हो सके, इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूँ आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. प्यारे विद्यार्थियों, मैं प्रतिदिन जो एक लेक्चर अपलोड करता हूँ, इसका मेरा मूल जो लक्ष्य है वो ये है कि मैंने लगभग 27-28 वर्ष तक महाविद्यालयों में अध्यापन कराया। इसके अंतर्गत मैंने देखा कि विद्यार्थियों को उस अनुरूप राजनीति विज्ञान नहीं समझाया जाता है जिस अनुरूप समझाया जाना चाहिए। इसलिए मैंने ये लक्ष्य निर्धारित किया कि क्यों ना मैं मेरे यूट्यूब चैनल पर संपूर्ण राजनीति विज्ञान का पाठ्यक्रम अपलोड कर दूं। तो मैं मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों के लिए संपूर्ण राजनीति विज्ञान का पाठ्यक्रम मेरे यूट्यूब चैनल पर निःशुल्क रूप में उपलब्ध कराऊंगा। यह बात आपको ध्यान में रखनी है। तो चलिए, आज का जो हमारा लेक्चर है वो है विकासशील समाजों के सामने क्या समस्याएं और चुनौतियां हैं। तो प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, सबसे पहले आपको ये बात ध्यान रखनी है कि होरोविज नाम के एक विद्वान है, नोट कीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण बात है, एग्जाम पूछ ली जाती है पृष्ठभूमि के रूप में। होरोविज, होरोविज, होरोविज नाम के एक विद्वान है जिन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी थी तीन दुनियाएं। पुस्तक का नाम क्या था? तीन दुनियाएं, तीन दुनियाएं। और इन तीन दुनियाओं में प्रथम दुनिया पश्चिमी यूरोप, दूसरी दुनिया साम्यवादी या सोवियत संघ, साम्यवादी गुट भी कह सकते हैं। दूसरी दुनिया कौन सी है? सोवियत संघ। और तीसरी जो दुनिया है वो उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त राष्ट्र राज्य हैं। फिर से दोहरा रहा हूँ, होरोविज नाम के विद्वान ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है तीन दुनियाएँ। क्या? तीन दुनियाएँ। और इस तीन दुनियाओं का जो नाम रखा है इन्होंने, इसका जो आधार है विकास का आधार लिया है। अर्थात विकास के आधार पर होरोविज ने तीन दुनियाएँ नाम से एक पुस्तक लिखी है, जिसमें प्रथम दुनिया है पश्चिमी यूरोप, दूसरी दुनिया है सोवियत संघ और तीसरी दुनिया है उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त देश। ये तीन हो गए, जिसमें जो तीसरी दुनिया इन्होंने बताई है होरोविज ने, कौन सी बताई है? उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त देश। तो उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त देशों को विकासशील समाज की संज्ञा या विकासशील देशों की संज्ञा भी दी जाती है या तीसरी दुनिया की संज्ञा भी दी जाती है। तो आज हम इन्हीं तीसरी दुनिया या विकासशील समाजों के सामने क्या समस्याएँ, क्या चुनौतियाँ हैं, इनकी चर्चा करेंगे। प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि आज जो ये विकासशील समाज हैं ये संक्रमण के दौर से गुजर रहे हैं। मैं इन बिंदुओं से थोड़ा अलग पृष्ठभूमि के रूप में समझा रहा हूँ। आज जो विकासशील समाज है या तीसरी दुनिया के देश जो है वो संक्रमण काल की स्थिति में गुजर रहे हैं। अर्थात एक तरफ ये अपने आप को परंपरागत भी बनाए रखना चाहते हैं, मतलब ये अपनी परंपराओं से भी जुड़े रहना चाहते हैं, जबकि दूसरी तरफ ये पूर्ण रूप में आधुनिक बनना चाह रहे हैं। इसलिए संक्रमण की स्थिति के अंतर्गत हैं। जैसे मान लीजिएगा मैं आपको भारत का उदाहरण दूं तो भारत के अंतर्गत भारत की जो राज व्यवस्था है या भारत की जो प्रशासनिक व्यवस्था है वो एक तरफ तो परंपरागत मूल्यों से भी जुड़ी हुई है, जैसे यह जाति, भाषा, धर्म, हम्म, संस्कृति, क्षेत्रीयता इत्यादि से हमारी प्रशासनिक व्यवस्था और राज व्यवस्था प्रभावित होती है। जबकि दूसरी तरफ हमारे यहाँ आधुनिक आधुनिक संस्थाओं को भी अपना लिया गया है। जैसे आधुनिकता की हम बात करते हैं तो हमारे यहाँ जैसे संसदात्मक शासन प्रणाली का अपनाया जाना, इसी के साथ में आधुनिक तकनीक को अपनाया जाना, ये सब आधुनिकता के लक्षण हैं। तो मेरा कहने का भावार्थ ये है कि एक तरफ तो हम परंपरागत भी बने हुए हैं, जबकि दूसरी तरफ हम आधुनिक बनना चाह रहे हैं, तो इसका मतलब हम संक्रमण के दौर से गुजर रहे हैं। ना तो हम पूर्ण रूप में परंपरागत हैं, ना पूर्ण रूप में आधुनिक हैं। इसलिए जो विकासशील समाज या तीसरी दुनिया के देश हैं वो अभी संक्रमण के काल से गुजर रहे हैं। और जब संक्रमण के काल से गुजर रहे हैं तो इन सभी विकासशील देशों या जो तीसरी दुनिया के देश हैं इनके सामने बहुत सी समस्याएं, क्या समस्याएं?
एक तो इनके सामने आर्थिक गरीबी की समस्या है, आर्थिक मंदी की समस्या है, इनके अंतर्गत राजनीतिक अस्थिरता बनी रहती है, इसी के साथ में इसमें प्रशासनिक अकुशलता बनी रहती है, इसी के साथ में यहाँ जो लोक सेवक होते हैं वो अपने आप को स्वामी समझते हैं, इसी के साथ में इन देशों के अंतर्गत लाल फीताशाही और अफसरशाही की प्रवृत्ति बनी रहती है, इसी के साथ में यह भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी की जैसी समस्याएं बनी हुई हैं। तो ये कुछ आम समस्याएं हैं जो कि सभी विकासशील देशों के सामने हैं या तीसरी दुनिया के जितने भी देश हैं उन सब के सामने ये समस्याएं हैं। इस पृष्ठभूमि को ध्यान में रखते हुए हम इन सब बातों को समझेंगे। चलिए प्यारे विद्यार्थियों, मैंने सबसे पहले नोट किया विकासशील देशों की राजनीतिक व्यवस्थाओं में अनेक समानताएं पाई जाती हैं। अर्थात जितने भी जो विकासशील देश हैं या तीसरी दुनिया कह सकते हैं, होरोविज ने तीन दुनियाएं बताई है ना, तो तीन दुनियाओं में ये तीसरी दुनिया जो है वो विकासशील समाज ही है। कौन सा है? विकासशील समाज ही है, या इसको आप तीसरी दुनिया की संज्ञा भी दे सकते हैं, तीसरी दुनिया की संज्ञा भी दे सकते हैं। तो इन विकासशील समाजों या तीसरी दुनिया के देशों की जो राजनीतिक व्यवस्थाएं, पॉलिटिकल सिस्टम जो है, उसमें बहुत सी समानताएं पाई जाती हैं। समानताएं पाई भी जाएंगी। क्यों पाई जाएंगी? क्यों? क्योंकि तीसरी दुनिया के देश हम किसको मान रहे हैं? जो उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त हुए हैं। फिर से बोल रहा हूं, तीसरी दुनिया के देश या विकासशील देश किसको मान रहे हैं हम? जो उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त हुए देश हैं, उनको विकासशील समाज या देश या तीसरी दुनिया के देशों की संज्ञा दी जाती है। भाई प्रथम दुनिया तो सोवियत संघ हो गया, प्रथम दुनिया, वैसे आप यदि क्रम से लेंगे तो प्रथम दुनिया पश्चिमी यूरोप हो गया, दूसरा सोवियत संघ हो गया, और तीसरा कौन सा हो गया? उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त। अगर क्रम से लेंगे तो क्रम से ऐसे बोलना है, पहली दुनिया या प्रथम दुनिया कौन सी होगी? पश्चिमी यूरोप। दूसरी दुनिया कौन सा होगा? सोवियत संघ। और तीसरी दुनिया कौन सा हो गया? तीसरी दुनिया कौन सा हो गया? उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त देश, जिनको कि विकासशील समाज या तीसरी दुनिया की संज्ञा दी जाती है। ये बात आपको ध्यान में रखनी, तभी ये समझेंगे आगे। चलिए अब इनमें, इन राजव्यवस्थाओं में मुख्य मुख्य क्या समानता है सब देशों के सामने, ध्यान दें। जैसे मैंने एग्जाम्पल के रूप में सारी बातें नोट कर दी, सब बात नोट कर दिए। अगर आप चाहें तो इनके आधार पर मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं लगभग लगभग 500 पेज तैयार कर सकते हैं, 500 पृष्ठों में ये बातें लिख सकते हैं। मैंने इतना संकेत दिया है यहाँ और इतनी सार गर्भित बातें लिखी हैं।
कि इनके आधार पर आप यदि यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो मैं विश्वास से कह सकता हूँ आप इसके ऊपर कितना ही अच्छे से अच्छा लिख सकते हैं। जैसे परंपरागत अतीत की उपज, आप ध्यान देंगे जितनी भी जो ये विकासशील देशों की राज्य व्यवस्थाएं हैं वो परंपरागत अतीत की उपज हैं, अर्थात वास्तविक रूप में ये किसी न किसी रूप में परंपरागत व्यवस्था से, परंपरागत मूल्यों से जुड़े हैं और परंपरागत मूल्यों से ही ये उपजे हैं। क्या कहा मैंने? परंपरागत मूल्यों से ही ये उपजे हैं। मतलब सबसे पहले इन देशों के अंतर्गत परंपरागत मूल्य थे, परंपरागत मूल्यों को ही बचाए रखना चाहते तो उसके बाद धीरे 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 संक्रमण काल का दौर आता है और अभी इस समय भी संक्रमण का दौर चला हुआ है। पूर्ण रूप में ये जो देश हैं ये विकसित राष्ट्र राज्य नहीं बने। तो परंपरागत अतीत की उपज हैं ये सभी राज्य व्यवस्थाएं। दूसरा, सरकार का संचालन थोड़े से व्यक्तियों के हाथों में, अर्थात जितने भी जो ये विकासशील देशों की राजनीतिक व्यवस्थाएं हैं, देखो राजनीतिक व्यवस्था किसको कहते हैं, एक मिनट यहाँ मैं थोड़ा बताऊँ आपको। अगर हम डेविड ईस्टन के शब्दों में कहें तो डेविड ईस्टन ने तो स्पष्ट रूप में कह दिया मूल्यों का सत्तात्मक विनिधान ही राजव्यवस्था है। क्या? मूल्यों का सत्तात्मक विनिधान ही राजव्यवस्था है। तीन बातें होगी, मूल्यों का, जनता की जो आकांक्षाएं होती हैं वो मूल्य होते हैं, मूल्यों का सत्तात्मक, सत्तात्मक का मतलब होता है जिनके द्वारा निर्णय लिया जाता है, जैसे व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। मूल्यों का सत्तात्मक विनिधान, विधान, विनिधान का मतलब होता है नीति और निर्णय। तो कहने का मतलब ये है कि वास्तविक रूप में जनता की जो आकांक्षाएं होती हैं उन आकांक्षाओं के आधार पर, क्या उन आकांक्षाओं के आधार पर जिन लोगों को निर्णय लेने का अधिकार दिया गया है उनके द्वारा जो निर्णय लिया जाता है उसे राजव्यवस्था कहा जाता है। अब मैं मेरे शब्दों में कहूँगा, वो तो डेविड ईस्टन की बात आ गई, अब मेरे शब्दों में समझें आप इसको, बिल्कुल ईजीली रूप में बोलूँगा मैं। राजव्यवस्था किसे कहते हैं समझें। समाज के लिए, क्या समाज के लिए जिस या जिन संरचनाओं के द्वारा बाध्यकारी निर्णय लिया जाता है उसे राजव्यवस्था कहा जाता है। दूसरे शब्दों में राजनीतिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था उस समग्र को या उस अंतः संबंधित क्रिया को कहा जाता है जिसके द्वारा समाज के लिए बाध्यकारी निर्णय लिया जाता है। नहीं समझे अभी भी, फिर से दोहरा रहा हूं। राजनीतिक व्यवस्था उन अन, मैं धीरे धीरे आपको आगे बढ़ाऊंगा। राजनीतिक व्यवस्था उन अंतः संबंधित क्रियाओं के समग्र को कहा जाता है जिनके द्वारा बाध्यकारी निर्णय लिया जाता है। तो राजनीतिक व्यवस्था उन अंतः संबंधित क्रियाओं को, उन अंतर संबंधित क्रियाओं का मतलब होता है व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, राजनीतिक दल, दबाव समूह, इन सब का योगदान होता है। उन अंतर संबंधित क्रियाओं के समग्र को इन सब का योगदान होता है। उन अंतः संबंधित क्रियाओं के समुच्चय को या समग्र को कहा जाता है, जिसके द्वारा, जिनके द्वारा समाज के लिए बाध्यकारी निर्णय लिया जाता है। मतलब यहाँ वास्तव में व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, राजनीतिक दल, दबाव समूह सबका योगदान होता है और इन सब के द्वारा मिल करके समाज के लिए जो निर्णय लिया जाता है ना, वो बाध्यकारी होता है। यदि इन निर्णयों का पालन नहीं किया जाएगा तो दंड दिया जाएगा। बाकी अन्य व्यवस्थाओं के द्वारा यदि कोई निर्णय लिया जाता है तो क्या उस निर्णय का उल्लंघन करने पर दंड दिया जाता है? हरगिज नहीं दिया जाता है। आप देखिएगा, परिवार व्यवस्था है, फैमिली सिस्टम है, तो एक परिवार में कोई निर्णय ले लिया तो क्या पूरे देश के ऊपर लागू हो जाएगा? कभी भी नहीं हो सकता। बाध्यकारी निर्णय लेने की शक्ति केवल राज व्यवस्था के पास में होती है, केवल पॉलिटिकल सिस्टम के पास में होती है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। इसीलिए पॉलिटिकल सिस्टम को सर्वोच्च सुपर सिस्टम कहा जाता है, सर्वोच्च कहा जाता है इसको। अर्थात सभी व्यवस्थाओं में राज व्यवस्था सर्वोच्च होती है। क्यों? क्योंकि इसी के पास केवल बाध्यकारी निर्णय लेने की शक्ति होती है। खैर, राजनीतिक व्यवस्था के ऊपर मैंने अलग से वीडियो अपलोड कर दिया है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, पॉलिटिकल थ्योरी में वहाँ ये सब बातें मैंने समझा दी है। यहाँ मैं ज़्यादा लंबा लेक्चर लूँगा तो ये वीडियो लंबी हो जाएगी, तो ध्यान दीजिएगा। सरकार का संचालन थोड़े से व्यक्तियों के हाथों में होता है, अर्थात जितने भी जो विकासशील देश होते हैं इनके अंतर्गत जो पॉलिटिकल सिस्टम होता है, यह वास्तविक रूप में एक प्रकार से मैं ये कहूँगा कि एक मलाईदार परत होती है, उसके द्वारा ही सरकार का संचालन किया जाता है, जिसे कि रॉबर्ट मिशेल्स ने एक प्रकार से अल्पतंत्र का लौह नियम कहा था। क्या? रॉबर्ट मिशेल्स ने जिसे अल्पतंत्र का लौह नियम कहा था, अर्थात चाहे लोकतंत्र हो या कोई और तंत्र हो, सभी में शासन तो केवल थोड़े से व्यक्ति करते हैं। तो ये बात यहाँ भी लागू होती है, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। और चाहे विकसित देश ही क्यों ना हो, विकसित देशों के अंतर्गत भी वास्तविक रूप में सरकार का संचालन तो थोड़े से व्यक्तियों के द्वारा ही किया जाता है। मैं ये रॉबर्ट मिशेल्स के अनुसार कह रहा हूँ। रॉबर्ट मिशेल्स ने जो अपना सिद्धांत दिया था अल्पतंत्र का लौह नियम, उसका मतलब ये होता है कि कोई भी संगठन, कोई भी संरचना क्यों हो, क्या कोई भी संगठन, कोई भी संरचना क्यों ना हो, उसमें वास्तव में निर्णय तो केवल कुछ लोगों के द्वारा लिया जाता है। आप मुझे बताइएगा, क्या एक संयुक्त परिवार, संयुक्त परिवार के अंतर्गत केवल एक मुखिया के द्वारा निर्णय नहीं लिया जाता है? जी लिया जाता है। और किसी भी आप संगठन को देखिएगा, किसी भी समूह को देखिएगा, किसी भी दल को देखिएगा, सभी जगह निर्णय तो केवल कुछ लोगों के द्वारा लिया जाता है। तो ये बात तो मैं ये कहूँगा कि विकसित और विकासशील दोनों देशों पर लागू होती है। तो ध्यान दीजिएगा, सरकार का संचालन थोड़े से व्यक्तियों के हाथों में होता है। अगली बात, राजनीतिक अस्थायित्व। जितने भी जो विकासशील देशों की राजनीतिक व्यवस्थाएं होती हैं उनमें राजनीतिक अस्थायित्व बना रहता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इन्होंने वास्तविक रूप में अपना कोई अंतिम आदर्श तय नहीं किया है अभी कि हमें किस आदर्श की तरफ बढ़ना है। अर्थात एक तरफ तो जो है पश्चिमी यूरोप का आदर्श है, जबकि दूसरी तरफ सोवियत संघ का आदर्श है। तो इनके सामने अभी ये समस्या है कि हम किस आदर्श को चुनें, किस तरफ चलें, किन मूल्यों को अपनाएं, ये अभी समस्या इनके सामने है। इसलिए यहाँ की राजनीति में अस्थायित्व बना हुआ है, कोई निश्चित प्रतिमान इन्होंने अभी नहीं चुना है। अगला बहुल समाज। जितने भी विकासशील देश होते हैं उन विकासशील देशों में बहुल समाज होता है, अर्थात यहाँ विभिन्न प्रकार की जाति, भाषा, धर्म, संस्कृति पाए जाते हैं। अगला है बाहरी आक्रमण। जितने भी जो ये विकासशील देश है, चूँकि ये उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त हुए हैं, इसलिए ये अपने आप में इतने क्षमतावान नहीं हैं कि बाहरी आक्रमण से अपनी रक्षा कर सकें। हालांकि अभी काफ़ी विकासशील देश ऐसे हो गए हैं जो कि बाहरी आक्रमण से ठीक से अपनी रक्षा कर सकते हैं, जैसे कि भारत। भारत अभी मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि विकासशील देश से धीरे धीरे विकसित देश की तरफ बढ़ता जा रहा है। तो बाहरी आक्रमण का खतरा इनको हमेशा बना रहता है। अगला है वैधता की आशंकाएं। जितने भी जो विकासशील देश होते हैं इनको हमेशा वैधता का डर रहता है। वैधता के डर का मतलब वो ये होता है कि इनको इस रूप में कार्य करना पड़ता है जिससे कि जनता इनको सहमति दी। अब इनके पास इतना धन नहीं होता है, इतना संसाधन नहीं होता है जिससे जनता की मांगें पूरी कर सकें, और जब जनता की मांगें पूरी नहीं कर पाते हैं तो ऐसी स्थिति में जनता की असहमति का डर हमेशा बना रहता है। भाई वैधता किसे कहते हैं? वैधता कहते हैं राज व्यवस्था को जनता के द्वारा जो सहमति दी जाती है वही वैधता कहलाती है। मतलब राज व्यवस्था को दी जाने वाली सहमति ही वैधता कहलाती है। अब यहाँ सहमति का डर हमेशा बना रहता है। क्यों बना रहता है? क्योंकि जनता की सारी मांग पूरी नहीं कर सकते ये। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इनकी अर्थव्यवस्था कमज़ोर होती है। अगला है निष्पक्ष चुनाव का अभाव। ध्यान दीजिएगा, जितने भी विकासशील देश होते हैं उनके अंतर्गत चुनाव तो होते हैं, लेकिन निष्पक्ष चुनाव का अभाव रहता है। यहाँ वास्तविक रूप में मैं ये कहूँगा कि निष्पक्ष रूप में चुनाव नहीं हो पाते हैं। अभी यहाँ डर, भय, आतंक बना रहता है। अगला है राजनीति में सेना का हस्तक्षेप। विकासशील देशों के अंतर्गत हमने ये भी देखा है कि वास्तव में राजनीति में सेना का हस्तक्षेप रहता है, जबकि होना क्या चाहिए कि सैनिक शक्ति के ऊपर राजनीतिक शक्ति रहनी चाहिए। मतलब राजनीतिक शक्ति प्रथम स्थान पर हो और सैनिक शक्ति उसके अधीन होनी चाहिए। जबकि होता यह है विकासशील देशों में कि सैनिक शक्ति राजनीतिक शक्ति पर हैवी हो जाती है, हावी हो जाती है, जो कि गलत है। अगर हम भारत का उदाहरण दें तो भारत के ऊपर ये बात लागू नहीं हो सकती है। हमारे भारत में वास्तव में राजनीति में सेना का किसी भी रूप में कोई हस्तक्षेप नहीं होता है, ये बात पूर्णतया सत्य है। अगला है राजनीति में हिंसा। विकासशील देशों के अंतर्गत वास्तविक रूप में राजनीति के अंतर्गत बहुत ज़्यादा हिंसा होती है। जब चुनावों का दौर होता है तो उस समय हम देखते हैं कि दुनिया भर की हिंसाएं होती हैं, राजनीतिक हत्याएं भी होती हैं और राजनीतिक षड्यंत्र रचे जाते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद में अगला है संरचनाओं का विभिन्नीकरण नहीं, अर्थात जितने भी विकासशील देश होते हैं उनमें जो राजनीतिक संरचनाएं होती हैं उनके विभिन्नीकरण का अभाव है। इसका मतलब ये है कि भाई जैसे कानून बनाने वाली संस्था अलग से हो, अर्थात व्यवस्थापिका, कानूनों को लागू करने वाली संस्था अलग से हो जैसे कार्यपालिका, और न्यायिक निर्णय लेने वाली संस्था अलग हो जैसे न्यायपालिका। लेकिन विकासशील देशों में अभी ये देखने में मिलता है कि वास्तव में व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका इन तीनों संरचनाओं की अलग-अलग रूप में व्यवस्था नहीं हो पाई है, जिससे कि तीनों संरचनाएं अपने अपने कार्य करें। इसलिए विकासशील देशों के अंतर्गत अभी संरचनाओं के विभिन्नीकरण का अभाव है। ठीक है, वैसे ये बात आपको ठीक से समझनी हो तो मैंने राजनीतिक आधुनिकीकरण नाम से लेक्चर अपलोड कर रखा है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, वहाँ ये सब बातें मैंने समझा दी हैं। अगला है संक्रमण की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, अर्थात जितने भी जो विकासशील राज व्यवस्थाएं वो अभी संक्रमण की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, जैसा कि मैंने पहले समझा भी दिया था। अर्थात एक तरफ ये अपने परंपरागत मूल्य है उनको भी नहीं छोड़ना चाहते, और दूसरी तरफ ये आधुनिक भी बन रहे हैं। कैसे? जैसे मान लीजिएगा परंपरागत मूल्य जाति, भाषा, धर्म, इनसे भी अभी ये राज व्यवस्थाएं जुड़ी हुई, जबकि दूसरी तरफ वास्तविक रूप में यहाँ जैसे संसदात्मक शासन प्रणाली को अपनाया जाना, तो ये एक प्रकार से मैं कहूँगा कि आधुनिकता की तरफ बढ़ना है। ठीक है, तो हम ये कहेंगे यहाँ कि ये संक्रमण की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, मतलब बीच की स्थिति में ना तो ये परंपरागत मूल्यों को पूर्ण रूप में छोड़ना चाह रहे हैं और इसके साथ में ये आधुनिक भी बनना चाह रहे हैं, इसलिए ये अभी संक्रमण की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं। अगला है आर्थिक मंदी और सामाजिक उतार चढ़ाव। इन देशों के अंतर्गत अक्सर आर्थिक मंदी की समस्या बनी रहती है और सामाजिक उतार चढ़ाव आता रहता है। इसके बाद में अगली बात है, बहुत महत्वपूर्ण है ये, समानता, क्षमता और विभिन्नीकरण का अभाव। ये एक प्रकार से आप जो लूसियन पाई ने लूसियन पाई ने अपनी राजनीतिक विकास की जो अवधारणा दी है, राजनीतिक विकास की अवधारणा मैं अलग से अपलोड कर चुका हूँ, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, पॉलिटिकल थ्योरी में, पॉलिटिकल थ्योरी में या तुलनात्मक राजनीति के अंतर्गत देख सकते हैं, राजनीतिक विकास की अवधारणा मैंने कंप्लीट समझा दी है। तो लूसियन पाई ने जो राजनीतिक विकास के लक्षण बतलाए तो उसमें कहा था कि जहाँ समानता, क्षमता और विभिन्नीकरण होगा उस देश की जो राजनीतिक व्यवस्था होगी वो विकसित होगी। लेकिन वास्तविक रूप में विकासशील देशों के अंतर्गत हम देखते हैं ना तो समानता है, अर्थात वास्तविक रूप में विधि की दृष्टि में समानता कानूनी रूप में तो लिख दी गई है, संविधान में तो नोट कर दिया गया है, लेकिन व्यवहार में अभी भी जाति जाति, भाषा, धर्म, क्षेत्रीयता, संस्कृति इत्यादि के आधार पर भेदभाव किया जाता है, इसलिए समानता नहीं है इन देशों में। क्षमता, क्षमता का मतलब ये है कि वास्तविक रूप में जनता की जो अनुचित मांगें होती हैं उन अनुचित मांगों को राजव्यवस्था के द्वारा दृढ़ता से ठुकराया जाना। तो विकासशील देशों की राजव्यवस्थाएं अभी इतनी सक्षम नहीं है कि जनता के द्वारा जो अनुचित मांग उठाई जाए उनको वो दृढ़ता से ठुकरा सके या दबा सके, अभी इतनी क्षमतामान ये राज व्यवस्थाएं नहीं है। तो इसका मतलब क्षमता का भी अभाव है। और तीसरा विभिन्नीकरण, विभिन्नीकरण का मतलब ये है कि वास्तविक रूप में यहाँ ठीक है संरचना का विभिन्नीकरण तो है कि जैसे व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका किस न किस रूप में इनकी व्यवस्था कर दी गई है, लेकिन भूमिका का विभिन्नीकरण का अभाव है। भूमिका विभिन्नीकरण का मतलब ये है कि जैसे व्यवस्थापिका केवल कानून बनाए, कार्यपालिका केवल कानून की क्रियान्विति करे, जबकि न्यायपालिका केवल न्यायिक निर्णय ले। लेकिन होता यह है कि व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका तीनों ही एक दूसरे के कार्यों को करते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि विभिन्नीकरण का भी अभाव है। तो आप ये कह सकते हैं कि विकासशील देशों की राज व्यवस्थाओं के सामने समानता, क्षमता और विभिन्नीकरण का अभाव है। अगला है आधुनिक प्रशासन की तकनीकों के प्रयोग का अभाव, अर्थात वास्तविक रूप में विकासशील देशों के सामने अभी भी आधुनिक प्रशासन की जो तकनीकें हैं उनके प्रयोग का अभाव है, जबकि विकसित देशों के अंतर्गत आधुनिक प्रशासन की तकनीकों का खुल करके प्रयोग किया जा रहा है। फिर मैंने लिखा आदि आदि, मतलब इस प्रकार की और भी अनगिनत समस्याएं, लेकिन ये समस्याएं पर्याप्त हैं, इनको आप नोट कीजिएगा। ये जो चुनौतियां हैं विकासशील देशों के सामने मैंने यहाँ लिखा भी है, ये चुनौतियां हैं, समस्याएं आगे हैं, ये चुनौतियां हैं। तो इन चुनौतियों का सामना धीरे धीरे इन देशों को या तीसरी दुनिया को या विकासशील समाज के देशों को करना है। तो ये सारी जो चुनौतियां हैं इनको आप बिंदु रूप में नोट कर सकते हैं। इस तरीके से आप डिजाइन करेंगे, डिजाइन कर करके एक एक पॉइंट्स बना लेंगे, ये सारे पॉइंट्स हैं और उसके बाद में आप आसानी से इसको समझ सकते हैं। ये तो इसका पहला पार्ट हो गया, ठीक है। पहले पार्ट में लिया चुनौतियाँ और दूसरे पार्ट में लेंगे इसकी समस्याएं। तो ध्यान दें, विकासशील देशों में लोक प्रशासन की प्रमुख समस्याएं, मतलब विकासशील देशों के सामने लोक प्रशासन की क्या प्रमुख समस्याएं हैं, क्या विकासशील देशों में लोक प्रशासन के सामने क्या कुछ समस्याएं। सबसे पहली बात तो मैं आपको पृष्ठभूमि में ये बताऊंगा कि विकासशील देशों के अंतर्गत लोक प्रशासन के सामने जो मुख्य समस्या वो यही है कि ये जो लोक सेवक होते हैं ये अपने आप को क्या है, स्वामी समझते हैं, जबकि हैं ये सेवक, स्वामी समझते हैं। एक तो ये है। दूसरा, यहाँ वास्तव में लाल फीताशाही की प्रवृत्ति है, मतलब कार्यों को धीमी गति से करते हैं। इसी के साथ में यह भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी की जैसी बहुत ज़्यादा समस्याएं हैं। इसी के साथ में यहाँ वास्तविक रूप में कुशल प्रशासक नहीं है और ना ही यहाँ आधुनिक तकनीकों का ठीक से प्रयोग किया जा पा रहा है। तो ये सारी की सारी इनके सामने समस्याएं। बाकी मैंने नौ बिंदु आपके लिए तैयार किए हैं। पहला समस्या है प्रशासनिक संरचना का अभाव। वास्तविक रूप में विकासशील देशों के जो लोक प्रशासन है उसके सामने पहली समस्या है प्रशासनिक संरचना का अभाव, अर्थात यहाँ वास्तविक रूप में चूँकि अब धीरे धीरे राज्य का स्वरूप बदल गया है भाई। प्राचीन समय में राज्य का स्वरूप डंडे वाला राज्य था, पुलिस राज्य। मैंने आपको पिछले कई लेक्चर में बात बताई भी थी, डंडे वाला राज्य पुलिस राज्य कहते थे। तो उस समय पुलिस राज्य का काम केवल व्यक्ति के जीवन और संपत्ति की रक्षा करना होता था। लेकिन आधुनिक जो राज्य है वो पुलिस राज्य नहीं है, बल्कि आधुनिक राज्य लोक कल्याणकारी राज्य बन गया है। अब लोक कल्याणकारी राज्य बन गया है तो लोक कल्याणकारी राज्य के अंतर्गत राज्य के द्वारा जन कल्याण से संबंधित अनेकों कार्य किए जाएंगे और अनेकों कार्य किए जाएंगे, अनेकों नीतियाँ बनाई जाएंगी। तो फिर उनकी क्रियान्विति किसको करनी है? प्रशासन को करनी है। और जब प्रशासन को क्रियान्विति करनी है तो डेफिनेटली प्रशासनिक क्षेत्र में अनेकों प्रकार की संरचनाओं की स्थापना करनी पड़ेगी। जबकि विकासशील देशों में प्रशासनिक संरचनाओं का अभी अभाव है, उस अनुरूप प्रशासनिक संरचनाएं विकसित नहीं हुई हैं, उस अनुरूप प्रशासनिक संरचनाओं का निर्माण नहीं किया जा रहा है जिस अनुरूप किया जाना चाहिए। दूसरा है प्रबंध पटुता की कमी। भाई जितने भी जो विकासशील देश होते हैं उनके लोक प्रशासन के सामने प्रबंध पटुता की भी कमी है। अर्थात वास्तविक रूप में यहाँ कार्य, देखो प्रबंध का मतलब होता है कार्य को कराना, तो यहाँ अभी कार्य को कराने का जो ठीक तरीका होता है, कार्य को कराने की जो क्रमबद्धता होती है, कार्य को करवाने का जो व्यवस्थित तरीका होता है, उसका अभी यहाँ पर अभाव है, इसलिए यहाँ प्रबंध पटुता की कमी है। तीसरा है व्यावसायिक मानकों का अभाव। वास्तविक रूप में विकासशील देशों के अंतर्गत जो लोक प्रशासन है उसमें व्यावसायिक मानकों का अभाव है, अर्थात किन किन मानकों या मूल्यों के आधार पर कार्य किया जाए उन मानकों का अभाव है। क्यों है? क्योंकि यहाँ अभी भी वास्तविक रूप में अफसरशाही की प्रवृत्ति, लाल फीताशाही, भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी मौजूद है। चौथा है प्रशासनिक या प्रशासकीय नेतृत्व का अभाव। वास्तविक रूप में विकासशील देशों के अंतर्गत प्रशासकीय नेतृत्व का भी अभाव है, अर्थात वास्तव में यहाँ चूंकि व्यवस्थापिका के द्वारा कानून बना दिए जाते हैं, उसके बाद में जो कार्यपालिका शाखा होती है जिसमें लोक सेवक आते हैं उनके द्वारा उन कानूनों की क्रियान्विति की जाती है, लेकिन ठीक से प्रशासन का नेतृत्व नहीं किया जा पाता है। क्यों? क्योंकि नेतृत्व करने वाले कौन होते हैं? मंत्रीगण होते हैं, मंत्रिमंडल होता है, और मंत्रीगण जो होते हैं वो वास्तविक रूप में किसी भी क्षेत्र में विशेषज्ञ नहीं हो पाते हैं, इसलिए वो ठीक से प्रशासन का नेतृत्व नहीं कर पाते। पांचवा है प्रशासनिक जवाबदेहिता का अभाव। विकासशील देशों के अंतर्गत वास्तविक रूप में जो लोक सेवक होते हैं या जो प्रशासनिक अधिकारी होते हैं वहाँ जवाबदेहिता का अभाव होता है। ये वास्तविक रूप में मंत्रिमंडल की आड़ में गलत काम करते रहते हैं, चूँकि केवल मंत्रियों को, मंत्रिमंडल को ही लोकसभा के सामने या संसद के सामने जवाब देना पड़ता है, बाकी ये मंत्रिमंडल की आड़ में गलत काम करते रहते हैं, तो सीधा-सीधा जवाबदेहिता प्रशासनिक अधिकारियों की नहीं होती है। ये भी एक समस्या है। छठा है विशिष्ट सेवाओं का अभाव।
विकासशील देशों के सामने वास्तव में जो लोक प्रशासन होता है उसकी ये भी एक समस्या है कि यहाँ विशिष्ट सेवाओं का अभाव है। विशिष्ट सेवाओं के अभाव का मतलब ये होता है कि यहाँ पर जो लोक सेवक होते हैं या जो प्रशासनिक अधिकारी होते हैं या जो प्रशासक होते हैं वो वास्तविक रूप में सामान्यज्ञ होते हैं, विशेषज्ञ नहीं होते हैं, किसी विषय के विशेषज्ञ नहीं होते हैं, वो सामान्यज्ञ होते हैं। जबकि विकसित देशों में हम देखते हैं कि वहाँ जो लोक सेवक होते हैं, प्रशासनिक अधिकारी होते हैं, वो विशेषज्ञ होते हैं, जबकि विकासशील देशों में सामान्यज्ञ होते हैं। समझ गए ना? जैसे हमारे यहाँ मान लीजिएगा, मैं एक एग्जाम्पल दूँ, जैसे इंजीनियरिंग के क्षेत्र में जाते हैं, चिकित्सा के क्षेत्र में जाते हैं, तो ये तो क्या होते हैं, विषय विशेषज्ञ होते हैं। लेकिन वास्तव में प्रशासनिक सेवा की जब हम बात करते हैं तो ये विषय विशेषज्ञ नहीं होते हैं, ये सामान्यज्ञ होते हैं। तो यहाँ वास्तविक रूप में विशिष्ट सेवाओं का भी अभाव है, क्योंकि जो लोक सेवक होते हैं वो विषय विशेषज्ञ नहीं होते हैं। अगला है सातवां, मतलब इनको कभी किसी विभाग में भेज दिया जाता है, कभी किसी विभाग में भेज दिया जाता है, तो ये वास्तव में किसी एक विषय विशेष के विशेषज्ञ नहीं होते हैं। सातवां है प्रशासन का विदेशी प्रतिमान। वास्तविक रूप में चूंकि जो विकासशील देश है या जो तीसरी दुनिया के देश हैं, तीसरी दुनिया कहते हैं इसको, तीसरी दुनिया के देश हैं वो कौन है? तीसरी दुनिया कौन है? उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त देश। अब ये उपनिवेशवादी गुलामी से मुक्त हुए हैं तो इनको पहले से ही ये आदत पड़ी हुई है कि वास्तविक रूप में प्रशासन का काम इस तरीके से करना है। तो उपनिवेशवादी गुलामी से जब मुक्त हुए थे तो उस समय वास्तविक रूप में इन्होंने उन्हीं प्रतिमानों को स्वीकार कर लिया जब ये गुलाम थे। जैसे भारत ब्रिटेन के अधीन था तो हमने प्रशासन का जो प्रतिमान अपनाया है एक प्रकार से विदेशी प्रतिमान ही अपना लिया है। इसी प्रकार से जितने भी विकासशील देश हैं उन सभी ने प्रशासन का विदेशी प्रतिमान ही अपनाया है। जबकि प्रत्येक देश की राजनीतिक संस्कृति अलग होती है। जब राजनीतिक संस्कृति पॉलिटिकल कल्चर अलग होती है तो उस पॉलिटिकल कल्चर के अनुरूप ही वहाँ पर राजनीतिक व्यवस्था का प्रतिमान और प्रशासनिक व्यवस्था का प्रतिमान होना चाहिए। किसी अन्य का अनाकरण या किसी अन्य का अनुकरण, अंधानुकरण नहीं किया जाना चाहिए। आठवां है प्रशासकीय नैतिकता का अभाव। जितने भी विकासशील समाज हैं, जितने भी विकासशील समाजों के देश हैं, उनके अंतर्गत वास्तव में प्रशासकीय या ये जो नैतिकता है इसका अभाव है। क्या? प्रशासकीय नैतिकता का अभाव है। वास्तविक रूप में यहाँ हम ये देखते हैं कि कंप्लीटली रूप में जो प्रशासनिक अधिकारी होते हैं उनमें नैतिकता नाम की चीज़ नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि ये वास्तव में अपने आप को जनता का स्वामी समझते हैं, जनता का नेता समझते हैं, जनता का मालिक समझते हैं। इनमें पूर्ण रूप में जो आचरण पाया जाता है, भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी, लाल फीताशाही, अफसरशाही की प्रवृत्ति पाई जाती है। इसलिए प्रशासकीय नैतिकता का विकासशील समाजों के अंतर्गत जो लोक प्रशासन होता है, ये इनकी मुख्य समस्या है और इसको जब तक दूर नहीं करेंगे तब तक मैं विश्वास से कह सकता हूँ कि हमारी जो प्रशासनिक व्यवस्था है वो विकसित नहीं हो सकती, और जब तक प्रशासनिक व्यवस्था विकसित नहीं होगी तब तक राजनीतिक व्यवस्था भी विकसित नहीं हो सकती। अंतिम नौवां है अविकासात्मक प्रवृत्ति। ध्यान दीजिएगा, अविकासात्मक प्रवृत्ति। देखिएगा, जो विकासशील देशों में लोक प्रशासन है उनमें वास्तविक रूप में विकासात्मक प्रवृत्ति नहीं पाई जाती है। क्यों नहीं पाई जाती है? क्योंकि ये अपने परंपरागत मूल्यों के प्रति ज़्यादा चिपके रहते हैं, इसलिए इनमें विकास की प्रवृत्ति इतनी नहीं पाई जाती है। तो ये समस्या भी इनके सामने है। तो ये मैंने आपको विकासशील देशों के लोक प्रशासन की जो मुख्य समस्याएं हैं नौ बिंदुओं के आधार पर बता दिया है। बाकी प्रत्येक बिंदु अपने आप में वैसे स्पष्ट भी है, इसलिए मैंने लंबी चौड़ी व्याख्या नहीं दी है, ज़्यादा लंबा व्याख्यान जानबूझकर मैंने नहीं दिया है कि मेरे पुराने से प्यारे विद्यार्थी यदि कंटिन्यू लगातार मेरे लेक्चर देख रहे हैं तो उनको समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब इसको भी आप डिज़ाइन करना चाहें तो डिज़ाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप नोट करेंगे विकासशील देशों में लोक प्रशासन की प्रमुख समस्याएं, इसके बाद में वन टू थ्री नाइन, मतलब ये नौ के नौ बिंदु नोट करेंगे और इस तरीके से इसको डिजाइन कीजिएगा। किसी प्रकार की एग्जाम में यदि प्रश्न पूछा जाता है तो इस तरीके से डिजाइन कीजिएगा और ये नौ की नौ जो समस्याएं, एक एक समस्या को आप तरीके से समझाइएगा, आपको अच्छे अंक प्राप्त होंगे। तो मेरे पुराने से प्यारे विद्यार्थी, मुझे पूरा विश्वास है विकासशील समाजों के सामने क्या समस्याएं, क्या चुनौतियां हैं, ये सब बातें आप ठीक से समझ गए होंगे। Okay, thank you very much, thank you very much.